हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे इस यूट्यूब चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये है हमारा टेलीग्राम चैनल जिसके ऊपर मैंने आज अपडेट दिया था कुछ स्टॉक्स के ऊपर। पहला स्टॉक था दोस्तों के ई सी को हमने बाइंग बोला था मार्केट ओपन होने से पहले ही करंट मार्केट प्राइस में, और इसने आज का जो हाई लगाया है वो चार सौ बारह रुपए का हाई लगाया है। और दूसरा स्टॉक्स था किकरे का, दोस्तों इसको हमने टारगेट दिया था, उस टारगेट को भी इसने ऑलरेडी अचीव कर दिया है। यहाँ पर हमने मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड को सात हजार पचास रुपए से लेकर सात हजार साठ रुपए के प्राइस के आसपास हमने करंट में सेल बोला था और पहले शुरुआत से ही गैप डाउन दिख रहा था। कल से ही मैंने एनालिसिस करके बताया था कि इस लेवल के नीचे आता है तो हम सेल करके जा सकते हैं। तो आज आप टारगेट देख सकते हैं छह हजार नौ सौ तीस रुपए का तक ये लो बनाया है। तो दोस्तों ये है हमारा टेलीग्राम चैनल। अगर आपने हमारे इस टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइए, यहाँ आपको इम्पोर्टेंट अपडेट देखने को मिलते रहते हैं। चलेंगे हमारे स्टॉक्स की ओर। दोस्तों मैं स्टॉक्स के ऊपर बात करने वाला हूँ मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर। दोस्तों हम आगे बढ़ने से पहले एक पैटर्न देख लेते हैं, हेड एंड शोल्डर पैटर्न। यह मार्केट के अंदर किस तरीके से हमको देखने को मिलता है और प्रॉपर मार्केट में किस तरीके से ये वर्क करता है, इन सभी पॉइंट को हम समझ लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक ग्राफ लिया हुआ है इस पैटर्न को समझने के लिए। इस पैटर्न को हम हेड एंड शोल्डर के नाम से जानते हैं। दोस्तों ये जो हेड एंड शोल्डर का टॉप है, ये हेड इसको आप बोल सकते हो, और ये जो एरिया है इसको आप लेफ्ट शोल्डर कह सकते हो या लेफ्ट शोल्डर कहते हैं हेड एंड शोल्डर के पैटर्न में। और ये जो एरिया है इसको हम राइट शोल्डर के नाम से जानते हैं हेड एंड शोल्डर के पैटर्न में। और ये जो नीचे का लाइन है ये नेक लाइन कहलाता है, हमारा नेक लाइन होगा। और इसमें जो टारगेट होता है वह हेड से लेकर यहां से लेकर जो नेक लाइन का एरिया है, इतना बड़ा टारगेट हमको नीचे के लेवल में देखने को मिलता है जब यह पैटर्न ब्रेकडाउन करता है तब। तो चलिए हम देखते हैं हमारे स्टॉक्स के ऊपर भी क्या हमको इसी तरीके से सेम पैटर्न देखने को मिल रहे हैं क्या। तो इस पॉइंट को हम समझने का प्रयास करेंगे। स्टॉक के ऊपर मैं चलूंगा। दोस्तों हमारा जो इस पैटर्न में हमें देखने को जो मिल रहा है वह स्टॉक है मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड, और इसका मैंने जो टाइम फ्रेम चुना हुआ है एनालिसिस करने के लिए वह वन वीक में हम एनालिसिस कर रहे हैं, मतलब बहुत बड़ा टाइम फ्रेम है। और इस बहुत बड़े टाइम फ्रेम के अंदर मैंने यहाँ पे बनाने का प्रयास किया है एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को, जो कि हमको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मैंने जब ग्राफ को डिजाइन किया तो मेरे को देखने को मिला कि यह exact head and shoulder pattern के रूप में हमें देखने को मिल रहा है। आप देख पा रहे होंगे हर एक पॉइंट में हमें क्लियर हेड एंड शोल्डर देखने को मिल रहा है, इसीलिए मैंने सारे लेवल को मार्क आउट कर दिया है, जिससे कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पर भी जो शोल्डर बना है उस प्राइस को हम देखें तो ये देखिए, ऊपर से इस टॉप को मैं यहाँ से ड्रॉ करता हूँ लाइन, तो हमको देखने को जो मिल रहा है वह आप देख पा रहे होंगे ये जो लाइन है, जो प्राइस है वह सेम है और यहाँ पर भी ये जो प्राइस है वह सेम है। एग्जैक्ट पैटर्न जो है वो क्लियर हेड एंड शोल्डर का ही नजर आ रहा है, लेकिन यह एक्टिव कब माना जाता है, इस पॉइंट को समझने के लिए हम वापस से डायग्राम के ऊपर चलेंगे और डायग्राम को हम चेंज करके देखेंगे। यहाँ क्लियर समझ में नहीं आ रहा है, दूसरे डायग्राम को मैं लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर भी जो डायग्राम दिखाया गया है या बना है उसमें हमको एक्टिव कब दिखने को मिलता है या एक्टिव कब होता है यह पैटर्न, तो इस नेक लाइन को ब्रेक करता है जब, तब यह एक्टिव होता है। और टारगेट आपको मैंने मेंशन किया इस पॉइंट से नेक लाइन से हेड तक का ये टारगेट रहता है। तो वीक के टाइम फ्रेम में हमको मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर यह पैटर्न देखने को मिल रहा है। और मैंने क्लियर, ये देखिए यहाँ पर भी जो पैटर्न है वह हेड एंड शोल्डर पैटर्न ही है, लेकिन एक्टिव कब हुआ है, जब ये नेक लाइन ब्रेक हुआ है तब। के बाद देखिए इस तरीके से फॉल आता है। ये देखिए इस ग्राफ में भी यहाँ पे यह लेफ्ट शोल्डर हुआ, ये राइट शोल्डर, और आप देख रहे होंगे इसको हम हेड बोलेंगे। और ये नेक लाइन एरिया ब्रेक डाउन किया तो फिर नीचे जाएगा प्राइस। ये होता है हेड एंड शोल्डर पैटर्न। और मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर जो देखने को मिल रहा है वह वीक के टाइम फ्रेम में, मतलब बहुत बड़ा टाइम फ्रेम में हम पैटर्न का निर्माण होते हुए देखने को मिल रहा है। बाकी आप अपने अनुसार एनालिसिस कर लीजिएगा, आपको किस तरीके का क्या पैटर्न दिख रहा है। मार्केट ऐसा है जहां पे हम एक ही समय पे चार, पाँच, छः, सात इस तरीके के काफ़ी सारे पैटर्न, जिस तरीके का व्यू है अपना उस तरीके का पैटर्न हम खोज निकाल सकते हैं। तो ये मार्केट को हम एक ही पैटर्न के अनुसार ट्रेड नहीं कर सकते, और अगर करते हैं तो प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ करेंगे, क्योंकि हम हर बार सही नहीं होंगे, हर बार हमारा पैटर्न बिल्कुल 100% कोई भी पैटर्न यहाँ काम नहीं करता है। विदाउट स्टॉप लॉस का मार्केट के अंदर कोई एंट्री है ही नहीं। हम यहाँ पे 70 बार हमारा ये जो पैटर्न है क्लियर बिल्कुल देखने को तो मिल रहा है, लेकिन यह एक्टिव हो भी जाता है तो क्या हमको टारगेट देखने को मिलेगा? चांस कितना है? 70% ओनली, मतलब 30% लॉस तो होगा ही। तो इस बात को समझना पड़ेगा।
और ये मार्केट के अंदर है तो स्टॉप लॉस लेने के लिए बिल्कुल रेडी रहिए। अगर आप गलत होते हैं तो स्टॉप लॉस है आपका फिर, और सही होते हैं तो आपका प्रॉफिट है। इस तरीके से मार्केट में वर्क होता है। ये तो था दोस्तों वीक के टाइम फ्रेम में हमने एनालिसिस करने का कोशिश किया कि लंबे टाइम फ्रेम में क्या पैटर्न क्रिएट हो रहे हैं और अपर साइड का पैटर्न है या डाउन साइड का। तो हमको जो देखने को मिला हुआ हेड एंड शोल्डर है और हेड एंड शोल्डर पैटर्न अगर ब्रेक होता है यह लेवल तो हमको डाउन साइड का पैटर्न मिल रहा है अभी बड़े टाइम फ्रेम में। ये है वीक के टाइम फ्रेम में। अब हम चलेंगे शॉर्ट टाइम फ्रेम में एनालिसिस करते हैं कि शॉर्ट टाइम फ्रेम में हम क्या कर सकते हैं, क्या पैटर्न शॉर्ट टाइम फ्रेम में हमें देखने को मिल रहे हैं। तो डे के टाइम फ्रेम में हम आ जाते हैं। डे के टाइम फ्रेम में मैं आ चुका हूं और इन सभी ग्राफ को हटा देते हैं सबसे पहले तो। अब हम क्लियर दोस्तों डे के टाइम फ्रेम में आ चुके हैं और डे के टाइम फ्रेम में हम एक एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे क्या पैटर्न डे के टाइम फ्रेम में हमें देखने को मिल रहे हैं जो शॉर्ट टाइम फ्रेम है उसमें, और किस तरीके का मूवमेंट हो सकता है अप में या डाउन में। तो इसका एनालिसिस करके देखते हैं डे के टाइम फ्रेम में। आप देख पा रहे होंगे डे के टाइम फ्रेम में यह कंटिन्यू ट्रेंड इसका अभी डाउन है। पिछले एट डे का कैंडल है या एट डे में यह कंटिन्यू इसका जो ट्रेंड है वह डाउन ट्रेंड है, ऊपर जाने का सोचा ही नहीं है। लेकिन आज का जो कैंडल आप देख पा रहे होंगे, मैंने पिछले वीडियो में बोला था कि आज डोजी टाइप का एक कैंडल हमें देखने को मिल सकता है, रिवर्सल पॉइंट यही हमारा रहने वाला है। तो आप देख सकते हैं हमारा ये जो कैंडल है इसको आप इन्वर्टेड हैमर, डोजी या रिवर्सल कैंडल इसको हम कहते हैं मार्केट के अंदर। तो बिल्कुल यह रिवर्सल कैंडल है और ये जो पैटर्न क्रिएट हुआ है, ये जो कैंडल है, इस कैंडल पैटर्न के अनुसार हमारा जो बाइंग लेवल रहता है इस कैंडल के हाई के ऊपर रहता है, तो हमारा ये कैंडल पैटर्न भी एक्टिव हो जाता है, शॉर्ट टाइम फ्रेम में एक्टिव हो जाएगा। तो इसको भी हम देख सकते हैं मार्केट के अंदर। हम सर्च कर लेते हैं किस तरीके से ये कैंडल पैटर्न काम करता है, एक बार देख लेते हैं। मैंने हैमर कैंडल पैटर्न सर्च किया। हम इस ग्राफ के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे दोस्तों। ये बुलिश हैमर इसको बोलते हैं जो हमें अभी मारुति के अंदर देखने को मिल रहा है। उस दोस्तों आज का ये जो कैंडल है इसको हम बुलिश हैमर के नाम से मार्केट के अंदर जानते हैं। चार्ट कैंडल पैटर्न के अनुसार मैंने सर्च भी कर लिया है जिसे आपको आसानी हो समझने में। यहाँ पे इसमें होता यह है कि एक ट्रेंड चलता है, डाउन ट्रेंड हम मान सकते हैं। डाउन ट्रेंड के बाद एक पैटर्न बनता है या एक कैंडल बनता है जिसको हम बुलिश हैमर के नाम से जानते हैं। ये कैंडल, ये जो कैंडल आप देख रहे हैं यहाँ पर मार्क आउट किया गया है, इसको हम बुलिश हैमर कहते हैं। और यह कैंडल एक्टिव होता है जब इस प्राइस की इस कैंडल के हाई के ऊपर क्लोजिंग हमको देखने को मिलता है, तब से हम कह सकते हैं कि यह कैंडल पैटर्न जो है एक्टिव हो चुका है और ऊपर के हमें कुछ कैंडल अब ग्रीन देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि मैं और चार्ट में दिखाने का प्रयास करता हूँ किस तरीके से ये वर्क करता है। यहाँ पे भी देखिए, ये देखिए यहाँ पर एक कंटिन्यू ट्रेंड चला, इसके बाद एक हैमर बनता है बुलिश हैमर, इसके बाद यहाँ से मार्केट अप ट्रेंड।
थोड़ा सा गया, इसके बाद फिर से अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड ऐसा चलते रहता है मार्केट के अंदर, अप डाउन अप डाउन होना ही है। कहने का मतलब है कि ये जो कैंडल बनता है इसके एक दो तीन कैंडल अगर इस कैंडल के ऊपर क्लोजिंग मिलता है तो हमको ग्रीन देखने को मिल सकता है, या मार्केट वहां से रिवर्सल पॉइंट है, ये रिवर्सल कैंडल होता है। और ग्राफ दिखाता हूँ, ये देखिए ये जो हैमर है यहाँ पे बना, इसके बाद रिवर्स हुआ मार्केट। मतलब आप जितना ग्राफ देखेंगे इस कैंडल पैटर्न के अनुसार वह ऐसा ही है। और यह अगर एक्टिव होता है, वर्क करता है मार्केट के अंदर, आप जानते हैं मार्केट के अंदर दोस्तों कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करने वाला है, वह सेवेंटी परसेंट, एटी परसेंट या सिक्सटी परसेंट ऐसे ही मार्केट के अंदर वर्क करता है, क्योंकि भविष्य को जान पाना बहुत ही मुश्किल है। भविष्य को कोई नहीं कह सकता कि क्या हो सकता है अगले दिन, हम अगले मिनट में रहने वाले हैं या नहीं रहने वाले हैं, इस बात को भी हम नहीं जान सकते। तो बस एक पैटर्न है जो बनता है मार्केट के अंदर, उसी पॉइंट को मैं क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूं यहाँ पर। अब हम देखेंगे आगे क्या कर सकते हैं। तो ये जो पैटर्न है ये बुलिश हैमर के नाम से इस कैंडल को जानते हैं। ये जो कैंडल है यह बुलिश हैमर इस कैंडल को कहते हैं, और यह इस प्राइस के इसके ऊपर आता है प्राइस, तो हम इसको अपर, ये रिवर्सल कैंडल के, ये रिवर्सल कैंडल होता है, इसके ऊपर आता है इसका प्राइस इस स्टॉक्स का, तो यह एक्टिव हो जाएगा। और इसके बाद जो प्राइस देखने को मिलेगा वह अप मूव में हमें देखने को मिल सकता है एक छोटा सा। देखते हैं इसमें हम फिबोनाची लगा के लोअर लेवल से और हाई लेवल तक अभी तक का जो ट्रेंड चला है उसमें, क्योंकि हर एक ट्रेंड के बाद एक रिजेक्शन पॉइंट या रिवर्सल आता ही आता है, तो एक ट्रेंड चला अभी कंटिन्यू, इसके बाद एक रिवर्सल पॉइंट हमें देखने को मिल रहा है। अब यह अप ट्रेंड में आएगा, लेकिन कहाँ तक आएगा इसको कोई नहीं कह सकता, कोई नहीं जान पाएगा। तो एक बार फिबोनाची हम लगा के देखते हैं कि क्या हमारा जो रिजेक्शन पॉइंट है वह कहाँ तक आया और आज जो कैंडल बना है उसके अनुसार यह रिजेक्ट हो रहा है या नहीं। तो ये जो फिबोनाची मैंने लगाया लोअर लेवल से हाई लेवल तक अभी तक का जो, तो हमको देखने को मिल रहा है कि यह जो स्टॉक है वह 50% से थोड़ा सा नीचे और 60% से थोड़ा सा ऊपर, 61% से थोड़ा सा ऊपर का रिवर्सल या करेक्शन इसमें देखने को मिला अभी जो ट्रेंड चला था उसके ऊपर। अब यह हो सकता है कंटिन्यू करे ऊपर के लेवल में, लेकिन कहाँ तक करेगा इस बात को कोई नहीं बता सकता। फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अनुसार भी हम मार्केट के अंदर 50% या 61% के रिवर्सल को बहुत अच्छा माना जाता है, और इसके नीचे आ जाता तो वापस से डाउन ट्रेंड होता और इसी आसपास से घूमता तो एक छोटा सा रिवर्सल के बाद फिर से गिरता ऐसे।
लेकिन इस आसपास से रिवर्स ले रहा है तो एक अच्छा रिवर्सल माना जाता है इस पॉइंट को। तो उम्मीद करते हैं कि यह आने वाले दिन में अच्छा परफॉर्म ऊपर के लेवल के लिए अब हमें देखने को मिल सकते हैं, ऐसा हो सकता है। और जो कैंडल बना है, यह कैंडल एक्टिव होता है तो ऊपर के लेवल में कुछ पॉइंट वो अपसाइड हमें देखने को मिल सकते हैं। ये हो गया फिबोनाची के अनुसार, क्योंकि यहाँ से भी रिजेक्शन हमें देखने को मिला है। मैंने पिछले वीडियो में ही बताया था कल का कि यहाँ पे एक डोजी या हैमर या इनवर रिवर्सल पॉइंट हमें देखने को मिल सकता है, रिवर्सल कैंडल देखने को मिल सकता है जो आज हमको देखने को मिला है। अब हम इस पॉइंट को रिमूव करेंगे और डे के टाइम फ्रेम में यहाँ पर जो कप एंड हैंडल पैटर्न बन रहा है उसके अनुसार इसमें किस तरीके का मूवमेंट हो सकता है उसको भी समझ लेते हैं। अब इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हम कप एंड हैंडल पैटर्न बनाते हैं। दोस्तों वीडियो को आप कंप्लीट कीजिएगा जरूर, तभी आपको समझ में आएगा क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, क्या पैटर्न बन रहे हैं और किस तरीके का मूवमेंट हो सकता है। हड़बड़ा के या फास्ट फॉरवर्ड करके वीडियो को देखेंगे तो ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आएगा। ये देखिए हम इस पॉइंट तक इस कप के हैंडल को ले आते हैं। अब हम देखते हैं कि इसमें किस तरीके का मूवमेंट हो सकता है और, और यह इस पॉइंट तक और भी आ सकता है। यह यहाँ वीक को और भी यह ब्रेक कर दे, इस पॉइंट तक भी हो सकता है, यहाँ तक भी यह ब्रेक कर दी, इस पॉइंट से ऐसे करके घूमे, इस तरीके से घूम सकता है, क्योंकि यह कल इस एरिया को निकालता है तो वापस से यहाँ तक जाएगा, इसके बाद यहाँ यहाँ तक, इसके बाद फिर गिरेगा इस तरीके से, फिर इसी आसपास तक आएगा, फिर ऊपर जाएगा इस तरीके से। तो इस तरीके से यह जाना जाना होगा इसको, तो ऊपर जाएगा, और अगर नहीं जा पाता है तो फिर नीचे के लेवल तो है ही वापस। तो ये डे के टाइम फ्रेम में कप विद हैंडल भी बना सकता है, अभी भी हमारे रेंज से बाहर नहीं गया है। इस पॉइंट को भी मैं रिमूव करता हूँ। इन सब का एनालिसिस मैं पिछले वीडियो में कर चुका हूँ, कप एंड हैंडल पैटर्न क्या है, किस तरीके से वर्क करता है, तो आपने नहीं देखा है तो उसको जाके एक बार देख लीजिए, इसी स्टॉक्स के ऊपर है। अब हम चलेंगे अगले ट्रेडिंग डे में क्या कर सकते हैं और क्यों कर रहे हैं, इस पॉइंट को समझने का प्रयास करेंगे। पहला पॉइंट है कि मार्केट कभी भी अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड कंटिन्यू नहीं चलता है, कहीं ना कहीं पर रिवर्सल या रिजेक्शन के बाद एक अप ट्रेंड या फिर डाउन ट्रेंड होना ही होता है मार्केट को, करेक्ट। तो इस कारण से हम देख रहे हैं कि आज का जो कैंडल है वो पिछले कैंडलों के मुकाबले बहुत अच्छे से और बुलिशनेस हमें इस कैंडल के ऊपर देखने को मिल रहा है। रीजन है कि इसको हम बुलिश हैमर के नाम से जानते हैं और यह एक रिवर्सल कैंडल होता है। तो इन सभी पॉइंट को देखते हुए हम कह सकते हैं कि हमारा जो व्यू है वह बुलिश है या अप साइड अप आ चुका है।
कुछ समय के लिए, एक दो दिन तीन दिन ऐसा हो सकता है। कंटिन्यू अप रहेगा ऐसा नहीं है, कंटिन्यू डाउन जाएगा ऐसा भी नहीं है, और कंटिन्यू साइडवेज रहेगा ऐसा भी नहीं है, क्योंकि मार्केट है अप डाउन एंड साइडवेज, तीनों चीज़ें हमें देखने को मिलते रहता है मार्केट के अंदर। आ, कल हम इसको बाई करके जा सकते हैं। मेरा जो बाई लेवल रहेगा वह आज के हाई के ऊपर रहेगा। आज का जो हाई है छः हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये ले लेते हैं। थोड़ा सा बफर ऐड करेंगे क्योंकि हो सकता है स्पाइक मार के आ जाए, तो थोड़ा सा बफर रहे, ज़्यादा सेफ रहेगा। तो छः हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये के ऊपर हम इसको बाई करके जा सकते हैं। हमारा पहला टारगेट रहने वाला है सात हज़ार बीस रुपये का और दूसरा टारगेट रहेगा सात हज़ार पचास रुपये का। उसी तरीके से हम अपना स्टॉप लॉस भी नीचे मेंशन करेंगे छः हज़ार नौ सौ साठ रुपये का। तो इन पॉइंट को आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे। बाकी मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपडेट कर दूंगा कि हम किस लेवल के ऊपर बाई या लाइव मार्केट के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट प्राइस एक्शन देखने को मिलता है मुझको, तो मैं वहां अपडेट कर दूंगा। तो ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां आपको देखने को मिलते रहेगा अपडेट, नया कुछ भी आएगा तो। चलिए हम वन आवर के टाइम फ्रेम में आ जाते हैं। वन आवर के टाइम फ्रेम में हम आ चुके हैं और यह हम अब बुलिश कब माना जाएगा, जब इस प्राइस को निकालेगा तब। तो इसीलिए हमने इस प्राइस को चुना हुआ है, क्योंकि हो सकता है यहाँ से एक ट्रेंड लाइन चल रहा है, ट्रेंड लाइन इस तरीके से ब्रेकडाउन भी कर दे। अगर ब्रेकडाउन करता है तो हम इसको सेल भी करके जा सकते हैं। इस लेवल के नीचे आता है तो सेल हम करके जा सकते हैं। हमारा सेल प्राइस बन सकता है इस लेवल का छः हज़ार नौ सौ चालीस रुपये। तो पहला टारगेट हमारा रहेगा छः हज़ार नौ सौ दस रुपये का और दूसरा टारगेट छः हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये का। इस दौरान हम अपना स्टॉप लॉस मेंशन करेंगे, वह छः हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये में रखेंगे। तो हम इस स्टॉक्स के साइड कल नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए दोनों साइड प्रीफर करने वाले हैं या रहने वाले हैं, हमारा व्यू रहने वाला है ऊपर साइड भी और नीचे साइड भी, क्योंकि मार्केट में कंटिन्यू डाउन ट्रेंड है और डाउन ट्रेंड के बाद एक रिजेक्शन या रिवर्सल हमें देखने को मिल रहा है। अगर यह रिवर्सल कंटिन्यू होता है तो फिर अप ट्रेंड में आ जा आ सकता है और कंटिन्यू नहीं हो पाता है तो वापस से गिर जाएगा। तो हम दोनों साइड अपना व्यू रखेंगे, देखते हैं अब कहाँ पे ओपन होता है, इसके अनुसार ही हम अपना व्यू बनाने वाले हैं। और मेरा जो यह वीडियो है वह ओनली एजुकेशनल पर्पज के लिए है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया है तो कर लीजिएगा, वहाँ आपको देखने को मिलते रहते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट स्टॉक से संबंधित, मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड संबंधित and Nifty and bank Nifty से संबंधित, तो बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।